Corruption.
Infrastructure.
Health.
Gender.
Environment.
Development.
Conflict.
Caste. Art and culture.
Education.
Corruption.
Development.
Health.
Infrastructure.
Education.
Conflict. Art.
Environment.
Gender.
Corruption.
बालू खनन को लेकर मजदूरों और बालू खनन माफियाओं के बीच लड़ाई। नदी के किनारे पड़ी झूरे की बालू को लादा जा रहा है। लाद कर mafia लोग इसे बाजारों में बेच रहे हैं, जो कि घटिया किस्म की बालू है। ये बालू सस्ती पड़ती है। मजदूर कहते हैं जो यमुना नदी के अंदर से बालू निकाली जा रही है उसे बाजारों में बेचा जाए। इसी बालू को लेकर मजदूरों और mafia के गुंडों के बीच लड़ाइयाँ होती रहती हैं। इन लड़ाइयों में अक्सर लोगों की जानें चली जाती हैं।
3 शिफ्ट में पुलिस ने हमला किया, 3-4 शिफ्टों में। 22 जनवरी को हमारी गिरफ्तारी की गई हमारे कार्यकर्ताओं की, जो महंगाई के खिलाफ आंदोलन कर रहे थे, मायावती पुतला जला रहे थे, जिसमें 35 लोग गिरफ्तार हुए। 24 जनवरी को हमारे नंदकपुरा गांव में 500 पुलिस बल ने अटैक करके पूरे गांव में तोड़ फोड़ लूटपाट किया। 26 जनवरी को पुनः उन्होंने हमारे मलिहपुर गांव में हमला किया, वहां लोगों ने मुकाबला किया। इसके बाद पुनः इन्होंने होली के दिन 28 फरवरी को हमला किया। इसके अलावा 1 मार्च 2 मार्च को नंदकपुरा में दोबारा हमला किया, जिससे कि लोगों को डर पैदा करके हम अपने काम को पूरा कर सकें।
आज मजदूरों के 47 साथी जेल में हैं। इनके ऊपर धारा 144 को तोड़ने, पुतला जलाने आदि के 8-8 केस लिखे हुए हैं। सभी आरोप राजनीतिक हैं कि हर एक को छूटने के लिए 20-20 हजार रुपए और 16-16 जमानतदार देने होंगे, यानी कुल 3,20,000 रुपए की जमानत पेश करनी पड़ेगी। कोर्टों का यह अधिकार है कि वो मजदूरों को निजी मुचलके पर छोड़ सकते हैं, पर प्रशासन के mafia राज में कोर्ट भी मजदूरों के साथ नहीं है।
वहाँ पर चमार, पासी, कोरी, निखाद सब अन्य जातियाँ मिलकर काम करते हैं। तो सामंत गुंडों और दलालों पुलिस के सहमत से हम लोगों को काम करने से रोक देते हैं।
आज तक अभी ये परिस्थिति है कि इलाके में तो मशीन नहीं लोग लगवा रहे हैं, लेकिन सिलसिला लेबर से सूखी बालू उठवा कर इनका धीरे धीरे अधिकार छीन रहे हैं। लेकिन जनता इस पे तैयार है कि अगर हमें अधिकार हमारा पेट नहीं चलेगा तो मैं लड़ूंगा। लड़ने के लिए जनता तैयार है।
ये बालू निर्माण कार्यों में काम आती है। इससे हजारों परिवार जुड़े हैं। इसी से इनकी रोजी रोटी चलती है। इस नदी के अंदर से लाखों रुपए की बालू रोज निकाली जाती है, फिर भी इनके यहाँ दोनों वक्त का चूल्हा नहीं जल पाता है। यमुना नदी का किनारे का ये शांत इलाका कभी भी युद्ध स्थल में बदल सकता है। मैं Ajeet Bahadur, india-unheard के लिए यमुना के किनारे allahabad से।